Welcome to SARASWATI CLASSES। जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें ताकि आपको आने वाली नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। आज हम जीवाणु या बैक्टीरिया से जितने भी रोग होते हैं उसको एक trick से समझेंगे ताकि आपको सभी जितने भी रोग हैं उनको याद करने में आसानी हो जाए। आइए देखते हैं trick. गोटी ने निम्मो को गोटी ने निम्मो को छठा सीडी प्ले करने को कहा। मतलब एक गोटी है बंदा, उसने निम्मो को एक जो सिक्स्थ है वो सीडी प्ले करने को कहा। एक trick का नाम है। आइए देखते हैं। गो से बना गनोरिया, गो से बना गनोरिया। इसका दूसरा नाम सुजाक भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? सुजाक भी कहते हैं। इससे जो प्रभावित अंग है, इससे जो प्रभावित अंग है वो मूत्र मार्ग होता है। इससे जो प्रभावित अंग है वो मूत्र मार्ग होता है, मूत्र मार्ग होता है। ये एक यौन संक्रमित रोग है, ये एक यौन संक्रमित रोग है। मुख्य रूप से दो ही यौन संक्रमित रोग माने जाते हैं, एक तो एड्स और एक गनोरिया। गनोरिया दोबारा से बात कर रहा हूँ, इसका दूसरा नाम सुजाक है। इससे जो प्रभावित अंग है वह मूत्र मार्ग है। ये एक यौन संक्रमित रोग है। टी से बना टिटनेस, क्या बना? टी से बना टिटनेस। इससे जो प्रभावित अंग है वो तंत्रिका तंत्र या मांसपेशियां होते हैं। तंत्रिका तंत्र या मांसपेशियां, तंत्रिका तंत्र या मांसपेशियां। इससे जो इस रोग का जनक होता है वो क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी जीवाणु होता है। क्लोस्ट्रीडियम जीवाणु होता है, क्लोस्ट्रीडियम जीवाणु होता है जो इस रोग का जनक होता है। आगे बात करते हैं निम्मो से। क्या बना? निम्मो से। ये इससे जो प्रभावित अंग होते हैं वो फेफड़े होते हैं। इससे जो प्रभावित अंग होते हैं वो कौन होते हैं? फेफड़े होते हैं, फेफड़े होते हैं। जो इसका रोगजनक होता है, जो इसका रोगजनक होता है वो डिप्लोकोकस न्यूमोनी जीवाणु होता है। डिप्लोकोकस न्यूमोनी जीवाणु होता है, न्यूमोनी जीवाणु होता है। आगे छह से बना क्षय रोग, क्षय से बना क्षय रोग या सॉरी को से बना कोढ़ या कुष्ठ रोग। इसे लेप्रोसी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लेप्रोसी। कैसे को से बना कोढ़ या कुष्ठ रोग, इसे लेप्रोसी रोग भी कहते हैं। जो इसका रोगजनक होता है वो माइकोबैक्टीरियम लेप्री होता है, माइकोबैक्टीरियम लेप्री होता है, माइकोबैक्टीरियम लेप्री होता है। को से बना कोढ़, कुष्ठ या लेप्रोसी, इसे जो इसका रोगजनक होता है वह माइकोबैक्टीरियम लेप्री होता है। इसके उपचार के लिए, इसके उपचार के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है, बीसीजी का टीका लगाया जाता है। इससे जो प्रभावित अंग हैं वो त्वचा व परिधीय तंत्रिका तंत्र होते हैं, त्वचा व परिधीय तंत्रिका तंत्र होते हैं। अब क्षय से बना क्षय रोग, इसे तपेदिक रोग भी कहते हैं, इसे तपेदिक रोग भी कहते हैं। इसके रोग का उपचार बहुत फेमस है, डोट्स। ये काफ़ी बार पूछा गया है कि क्षय रोग के उपचार कौन सी पद्धति द्वारा किया जाता है, डोट्स। डोट्स का मीन होता है direct observer therapy short system. इसका जो रोगजनक होता है वो माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस होता है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस होता है, क्लोसिस होता है। जो इससे प्रभावित अंग होते हैं वो फेफड़े होते हैं। प्रभावित अंग कौन से होते हैं? फेफड़े। न्यूमोनिया से भी फेफड़े होते हैं। इसकी जो रोग की खोज की थी वो रॉबर्ट कोच ने की थी। दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, क्षय या तपेदिक रोग। इसके जो रोग का उपचार कौन सी पद्धति द्वारा किया जाता है? वो डोट्स पद्धति द्वारा किया जाता है। इसका जो रोगजनक होता है वो ट्यूबरकुलोसिस होता है, माइको माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस। जिससे प्रभावित अंग होते हैं वो फेफड़े होते हैं। इसके रोग की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी। टै से बना टाइफाइड, क्या बना? टै से बना टाइफाइड। इससे जो प्रभावित अंग होता है वो आंत होती है। इससे प्रभावित अंग कौन सी होती है? आंत होती है। इसके जो रोगजनक का नाम है वो भी इम्पोर्टेंट होता है, साल्मोनेला, साल्मोनेला टाइफी इसके रोगजनक का नाम होता है। इससे प्रभावित अंग क्या होते हैं? आंत होती है। आगे बात करते हैं सिफिलिस। सिफिलिस, सिफिलिस क्या होता है? ये मतलब एक क्षीरण को प्रभावित करने वाला रोग है। क्षीरण कोई अंग, क्षीरण को प्रभावित करने वाला अंग है। ये कौन से रोगजनक द्वारा फैलता है? Treponema pallidum, Treponema pallidum, Treponema pallidum इस रोगजनक का, रोग का रोगजनक होता है। डी से बना डिप्थीरिया, डी से बना डिप्थीरिया। इससे जो प्रभावित अंग है वो श्वास नली है। श्वास लेने में काफ़ी कठिनाई होती है, खांसी करने में भी काफ़ी दिक्कत होती है। प्रभावित अंग कौन सा हो गया? श्वास नली। इसका जो रोगजनक होता है वो कोरी कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरिया होता है। कोरिनी कोरिनी बैक्टीरियम डिप्थीरिया होता है, डिप्थीरिया होता है। प्रभावित अंग श्वास नली हो गया। आगे देखते हैं, प्ले से बना प्लेग, प्ले से बना प्लेग, प्ले से बना प्लेग। इससे जो प्रभावित अंग होते हैं वो मतलब इसके एक तरह से जनक होते हैं, मतलब लक्षण होते हैं कि इस रोग से तीव्र खांसी आने लग जाती है, बगल व जांघ के जोड़ों पर गिल्टी बन जाती है। ये चूहों व पिस्सुओं के द्वारा फैलाया जाता है। इस तरह से मतलब तीव्र ज्वर होने लग जाता है, तीव्र बुखार होने लग जाता है, मतलब जितने भी जोड़े होते हैं जांघ के जोड़ों पर गिल्टी बन जाती है। इस जन इस रोग के जनक का जो जनक होता है वो पास्चुरेला पेस्टिस होता है। पास पास्टुरेला पास्ट्यूरेला पास्टुरेला पास्ट्यूरेला पेस्टिस इसके रोग का जनक होता है। इससे तीव्र बुखार हो जाता है, जांघ में गिल्टी बन जाती है। अब कैसे बना काली खांसी? इससे जो प्रभावित अंग है वो श्वसन तंत्र है। इससे प्रभावित अंग वो श्वसन तंत्र है। इसका जो रोगजनक होता है वो बेसिलस प्यूरिटिस जीवाणु होता है। बेसिलस बेसिलस प्यूरू प्यूरुटुलेसिस जीवाणु होता है, प्यूरुटुलेसिस जीवाणु होता है। है से बना हैजा। हैजा जो इससे प्रभावित अंग होता है वो आंत होती है। इससे प्रभावित अंग कौन सा होता है? आंत होती है। जो इसके रोग का जन्म है, रोग का जनक है विब्रियो कोलेरी होता है, विब्रियो कोलेरी होता है। और इससे प्रभावित अंग कौन सा होता है? आंत होती है। मतलब इसका रोगवाहक भी एक होता है घरेलू मक्खी, जो इसको रोग को आगे फैलाता है। रोग का जनक कौन है? विब्रियो कोलेरी। लेकिन रोग वाहक कौन है? घरेलू मक्खी। Thank you. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि आपको जितनी भी आगे वीडियो मिले वो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। इसके बाद हम विषाणु, प्रोटोजोआ, कवक आदि से जितने भी रोग होते हैं उनको शॉर्ट trick से समझेंगे। धन्यवाद।